चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा इफ m plus का वन बराबर में अंडर रूट का n प्लस का three then the value of one upon में two under root n bracket के अंदर एम क्यूब माइनस का सिक्स एम का स्क्वायर प्लस में ट्वेल्व एम माइनस का एट ब्रैकेट क्लोज माइनस का एन बाई टू। यानी इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसमें ऑप्शन में से कौन सा इसका राइट आंसर है। तो इसको हम दो तरीके से करेंगे, पहले हम इसको समझेंगे डिटेल से, फिर उसके बाद हम इसमें एक लॉजिक यूज़ करेंगे और उस क्वेश्चन से इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर मुझे m प्लस का वन दे रखा है और ये अंडर रूट एन प्लस का थ्री दे रखा है। तो अगर मैं इसको इधर भेज दूं तो मेरे पास जो वैल्यू हो जाएगी m माइनस का टू बराबर में अंडर रूट के अंदर ये n हो जाएगी। मुझे यहाँ पर क्यूब चाहिए तो मैं इसका क्यूब कर दूंगा बोथ साइड। तो फॉर्मूला होता है मेरे पास में m का क्यूब माइनस में एट माइनस का थ्री इंटू में m इंटू में टू ब्रैकेट के अंदर m माइनस का टू बराबर में n और रूट के अंदर n, ये हो जाएगा। अब इसको अगर सोल्व करेंगे तो ये m का क्यूब माइनस का एट माइनस का तीन दूनी छः, छः m का स्क्वायर प्लस का बारह m is equal to में n, n अंडर रूट में n। तो इसको m का क्यूब माइनस में सिक्स एम का स्क्वायर प्लस का ट्वेल्व एम माइनस का एट, ये वैल्यू तो मेरे पास में आ गई। यहाँ से मैंने अंडर रूट एन यहाँ भेज दिया तो ये मेरे पास हो जाएगा वन बाय में अंडर रूट में एन और ये बराबर में हो जाएगा आपका एन। मुझे ये वन बाई टू और चाहिए, मैं वन बाई टू, तो इसे मैं क्या करूँगा, इस पूरे को वन बाई टू से यानी कि यहाँ वन बाई टू से मल्टीप्लाई करूँगा और यहाँ भी इसे मैं वन बाई टू से मल्टीप्लाई करूँगा, ये बराबर हो जाएगा। तो इसे लिखता हूँ आपका ये वन अपॉन में ये एन था, टू अंडर रूट के अंदर एन ब्रैकेट के अंदर एम क्यूब माइनस का सिक्स एम का स्क्वायर प्लस में आपका ट्वेल्व एम माइनस का एट और इधर जाएगा माइनस का एन बाई में टू बराबर में जीरो। यानी इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन ए है, यानी कि जीरो। अब चलिए इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से सॉल्व करते हैं, अगर इस तरह से नहीं करना तो। कैसे, हम यहाँ पर m और n की कोई वैल्यू को एज्यूम कर लेंगे। माना कि m की वैल्यू मेरे पास में थ्री है और n की वैल्यू वन है, तो थ्री प्लस का वन ये मेरे पास फोर बन रहा है, रूट में से वन बाहर निकले तो वन, वन प्लस का थ्री ये मेरे पास फोर बन रहा है, यानी कि m की वैल्यू मेरे पास फोर है और n की वैल्यू मेरे पास वन है। तो यहाँ पर वैल्यू को पुट कर देंगे तो ये वन बाय में टू था, n की वैल्यू वन रखी तो वन ही बाहर आएगा ब्रैकेट के अंदर, m की वैल्यू थ्री है तो थ्री का क्यूब कितना ट्वेंटी सेवन माइनस में थ्री का स्क्वायर नाइन यानी फिफ्टी फोर प्लस में m की वैल्यू हम थ्री रखेंगे तो बारह छत्तीस माइनस का एट माइनस का वन बाय में टू इसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी आपकी। सत्ताईस, पहले इवन इवन वाले को जोड़ देते हैं हम लोग तो ये कितना हो जाएगा? सात छः तेरह और ये कितना तिरसठ। इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो आठ चार बारह और ये छः बासठ, यानी कि डिफरेंस कितना आएगा वन। तो ये वन बाई टू मेरे पास प्लस का माइनस का वन बाई टू आ रहा है। इसका मतलब इन दोनों का जो सोल्व करने पर सॉल्यूशन है वो ज़ीरो आ रहा है, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट है। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। आप चाहे पहले वाले मेथड से कीजिए या इस मेथड से कीजिए।